नमस्कार किसान साथियों, मक्का भाव तेज़ी मंदी रिपोर्ट हम वीडियो के अंत में ज़रूर बताएंगे, इसलिए पहले आप मक्का भाव जानिए। नमस्कार किसान साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। आए जान लेते हैं बारह फरवरी 2022 को आल इंडिया में मक्का भाव क्या रहे। सबसे पहले बात करते हैं उत्तर प्रदेश के फर्रुखाबाद में सत्रह सौ पच्चीस, मैनपुरी में अठारह सौ, लखीमपुर में सत्रह सौ दस, उन्नाव में सत्रह सौ पचहत्तर, मेरठ में उन्नीस सौ पचास, हरदोई में अठारह सौ, गौतम बुद्ध नगर में दो हज़ार, फर्रुखाबाद में अठारह सौ, बलरामपुर में उन्नीस सौ, औरैया में अठारह सौ, ललितपुर में उन्नीस सौ, सहारनपुर में उन्नीस सौ पचास, कन्नौज में अठारह सौ, मैनपुरी में अठारह सौ पच्चीस, कानपुर में अठारह सौ पच्चीस, गोंडा में अठारह सौ, गाज़ियाबाद में उन्नीस सौ तीस, बहराइच में सत्रह सौ नब्बे, हरदोई में सत्रह सौ साठ, गाज़ियाबाद में उन्नीस सौ, एटा में उन्नीस सौ साठ, गोंडा के नवाबगंज में अठारह सौ, कन्नौज में उन्नीस सौ पचास, मुरादाबाद में दो हज़ार रुपये, बहराइच में अठारह सौ दस, हरदोई के माधोगंज में अठारह सौ, फर्रुखाबाद के कायमगंज में सत्रह सौ सत्तर, कानपुर में अठारह सौ, मैनपुरी में अठारह सौ पाँच, एटा के कासगंज में अठारह सौ रुपये का भाव रहा। ओडिशा के नवरंगपुर में सोलह सौ, कर्नाटक के कोप्पल में अठारह सौ पचास, बेंगलोर में चौबीस सौ, बीजापुर में उन्नीस सौ एक, हवेरी में अठारह सौ अस्सी, बेलारी में उन्नीस सौ साठ, मुंदरागी में उन्नीस सौ नौ, बागलकोट में उन्नीस सौ तेईस, चित्रदुर्ग में दो हज़ार, धारवाड़ में अठारह सौ पाँच, गुजरात के भरूच में सत्रह सौ, दाहोद में अठारह सौ उन्नीस सौ अस्सी, भरूच के जम्बूसर में सत्रह सौ, साबरकांठा में बाईस सौ, दाहोद में उन्नीस सौ अस्सी, लिमखेड़ा में उन्नीस सौ पचास, बलरामपुर में अठारह सौ पचहत्तर, छत्तीसगढ़ के धमतरी में पंद्रह सौ, कोरिया में अठारह सौ पचहत्तर, सरगुजा में अठारह सौ पच्चीस, कांकेर में चौदह सौ, साल तमिलनाडु के सालेम में उन्नीस सौ पचास, विलुप्पुरम में दो हज़ार, कालकुरिची में दो हज़ार, कडलूर में अठारह सौ नब्बे, सालेम के थम्पति में अठारह सौ अस्सी का भाव रहा। वहीं बात की जाए मध्य प्रदेश की तो मध्य प्रदेश के शाजापुर में सत्रह सौ पचहत्तर, देवास में सोलह सौ पचास, विदिशा में सत्रह सौ पचहत्तर, खरगोन में अठारह सौ पच्चीस, सनावद में सत्रह सौ, भिकनगांव में अठारह सौ, राजगढ़ में अठारह सौ छन्नू, छिंदवाड़ा में उन्नीस सौ सत्तावन, मंदसौर में उन्नीस सौ दस, बैतूल में अठारह सौ इक्यासी का भाव रहा। विदिशा में सोलह सौ अट्ठावन, खरगोन में अठारह सौ छब्बीस, होशंगाबाद में अठारह सौ बीस, बड़वाह में अठारह सौ तीस, हरदा में अठारह सौ का भाव रहा। महाराष्ट्र के जलगांव में बारह सौ, नासिक में उन्नीस सौ तेईस, सांगली में उन्नीस सौ, नासिक में लासलगांव में अठारह सौ साठ, देवला में सत्रह सौ सत्तर, अमरावती में अठारह सौ, जालना में अठारह सौ नब्बे, बुल्ढाना में सत्रह सौ बीस, मुंबई में छब्बीस सौ, जलगांव के जामनेर में सत्रह सौ तीस, चालीसगांव में सत्रह सौ अंठानवे, अहमदनगर में सत्रह सौ सतहत्तर, नासिक के लासलगांव में अठारह सौ इकहत्तर, सोलापुर में दो हज़ार, पुणे में तेईस सौ, औरंगाबाद में सोलह सौ पचास, अमलनेर में सत्रह सौ बयालीस, नासिक के सताना में उन्नीस सौ बीस, औरंगाबाद में सिल्लोड में सत्रह सौ बीस, नागपुर में दो हज़ार दो सौ, धुले में अठारह सौ चालीस, राजस्थान के झालावाड़ में सत्रह सौ पिचहत्तर, बारह में उन्नीस सौ सतहत्तर, अजमेर में उन्नीस सौ सैंतीस, चित्तौड़गढ़ में उन्नीस सौ पंचानवे, अजमेर के ब्यावर में चौबीस सौ, चित्तौड़गढ़ में इक्कीस सौ, बूंदी में उन्नीस सौ इक्यासी, कोटा में अठारह सौ नब्बे, झालावाड़ में उन्नीस सौ नब्बे, चित्तौड़गढ़ में तेईस सौ इकहत्तर का भाव रहा और बिहार के शेखपुरा में अठारह सौ रुपये का भाव देखने को मिला। किसान साथियों, ये थी अब तक की जानकारी। अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें और साथ ही साथ चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें हर वीडियो को, ताकि आपका सपोर्ट बना रहे। धन्यवाद। हाँ तो किसान भाइयों, अगर मक्का भाव में तेज़ी मंदी की रिपोर्ट अगर हम पेश करें इस सप्ताह की, तो इस सप्ताह फरवरी के सप्ताह जो शुरुआती सप्ताह था उसमें मक्का का भाव बहुत तेज़ देखने को मिला, लेकिन जैसे जैसे दूसरा सप्ताह का एंड होने आना आया है उसका अंतिम चरण में मक्का के भाव में भारी कमी देखी गई है। मध्य प्रदेश में जहां लगातार दो तीन दिन से सौ से लेकर दो सौ ढाई सौ रुपये का भाव कम हो गया है, वहीं अन्य राज्यों में भी कई जगह पर सौ से डेढ़ सौ रुपये का भाव कम देखने को मिला है। अगर यही हाल रहा तो आने वाले दिनों में और भाव नीचे जा सकते हैं, क्योंकि बाद में नई मक्का भी बाज़ार में आएगी। फ़िलहाल तो मक्का का आवक बहुत कम है, फिर भी भाव कम है, यही बात समझ से परे है। और जिन किसानों के पास मक्का बचा है वो अभी पशुपेश में कि बेचें या न बेचें, तो उनको यही सलाह है कि वो अपने विवेक से काम लें और ज़्यादा ही ज़रूरत हो तो बेच सकते हैं, अन्यथा वो जमा करके रख सकते हैं। तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगी तो लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब अवश्य करें। धन्यवाद।